हेलो दोस्तों, मेरा नाम है गगन और स्वागत है आपका मेरे YouTube channel GK trick with Desi Tarika में। आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ ब्रांचेस टॉपिक का पांचवा वीडियो। दोस्तों, इस वीडियो में ब्रांचेस सारी की सारी कवर हो जाएंगी। अगर आपने पहली चार वीडियो इस टॉपिक की नहीं देखी है तो प्लीज़ पहले आप उन्हें देखिए, उसके बाद इस टॉपिक को देखिएगा। चलिए शुरू करते हैं हम। सबसे पहले आता है गायनकोलॉजी यानी कि स्त्री रोग विज्ञान, ठीक है। आपको पता होगा जो गाय होती है हमारे इंडिया में बहुत ही सीधी मानी जाती है, ठीक है, और वे पूजनीय भी है। तो आपको पता होगा जो गाय होती है, कुछ स्त्रियां बिल्कुल गाय की तरह होती है, होती है ना, बिल्कुल सीधी एकदम, जैसे कुछ नहीं जानती वो, ठीक है। तो गायनकोलॉजी मतलब स्त्री रोग का विज्ञान। अगला आता है वायरोलॉजी। वायरोलॉजी यानी कि वायरस का अध्ययन, वायरस को ही का अध्ययन क्या कहेंगे, वायरोलॉजी। अगला आता है क्रोमेटोलॉजी यानी कि फूलों का अध्ययन। इसको देखते हैं कैसे रिलेट करते हैं। इसमें लिखा है क्रो, सी आर ओ डब्ल्यू, है ना। क्रो मतलब होता है कौवा, और आपको पता है कि कौवा कभी भी अपना घोंसला नहीं बनाता। वो क्या करता है, वो किसी ना किसी दूसरे के घोंसले में बैठता है जाके, ठीक है। तो क्या आपने कभी उसको फूल पे बैठते हुए देखा है? नहीं देखा होगा ना। हाँ, तो होता क्या है, क्रो क्या है, मेटो, मेटो यानी कि मोटा, मोटा, क्रो है मोटा, यानी कि जैसे ही मोटा कौवा फूलों पर बैठता है फूल मुरझा जाते हैं, और इसी से क्या बनेगा, फूलों का अध्ययन यानी कि क्रोमेटोलॉजी। एंथ्रोपोलॉजी, ठीक है, मतलब कि मानव विज्ञान विकास का अध्ययन। आपको पता होगा जो मानव होता है वो पोलो खेलता है। पोलो जो होता है ना, खेलने का जो खेल होता है, स्पोर्ट्स होता है, उसी को बोलते हैं पोलो। और वो क्या करता है कि वो थो, थो यानी कि थ्रो, थ्रो मारता है। जो उसके पास बैट होता है, हैंडल होता है खेलने का, उससे क्या करता है, थ्रो मारता है और बहुत ही दूर पहुंचा देता है मार के, ठीक है। तो ऐसे ही इसको कोरिलेट करेंगे, मानव विकास का अध्ययन यानी कि एंथ्रोपोलॉजी। और बैक्टीरियोलॉजी यानी कि जीवाणु का अध्ययन। बैक्टीरिया मतलब है जीवाणु, और जीवाणु का अध्ययन ही बैक्टीरियोलॉजी। नेफ्रोलॉजी, नेफ्रोलॉजी यानी कि गुर्दों का अध्ययन। आपको पता होगा, ये देखो क्या लिखा है, ने मतलब क्या रिलेट करेंगे हम, ने मतलब न्यू, ठीक है, न्यू फ्रो, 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 फ्रो से बनाएंगे हम फ्रॉक, यानी कि जो लड़कियां पहनती है फ्रॉक, ठीक है। तो होता क्या है, एक लड़की न्यू फ्रॉक लेके आती है और वो जैसे उसके घर के बाहर क्या होता है, बारिश के टाइम में कीचड़ हो जाता है, तो जैसे ही वो घर से बाहर निकलती है अपना न्यू फ्रॉक पहन के, तो एक गाड़ी वाला आता है और उस कीचड़ में से गुजरता है, और जैसे ही कीचड़ में से गुजरता है तो उसका फ्रॉक जो होता है गंदा हो जाता है, है ना। तो गुर्दों से क्या करेंगे, गंदा, ठीक है। तो गुर्दों का अध्ययन ही क्या कहलाएगा, नेफ्रोलॉजी। अगला आता है सीमेंटिक्स, यानी कि शब्द और वाक्यों का अध्ययन। आपको पता होना चाहिए कि जो सीमेंट होता है, सीमेंट जो होता है किसी भी चीज़ को जोड़ने का काम करता है। जैसे हमने दो ईंटें ली, यानी कि ब्रिक्स ली दो, और उनके बीच में रख दिया तो ईंटें जुड़ जाएगी। लेकिन क्या आपने कभी देखा है शब्द और वाक्य को जुड़ते हुए सीमेंट से? नहीं देखा होगा, है ना। तो ऐसे ही क्या ऐसे रिलेट करेंगे, शब्द और वाक्यों का अध्ययन ही सीमेंटिक्स। अगला आता है एग्रोनॉमी, यानी कि फसलों और पादपों का अध्ययन। आपको पता होगा कि जो एग्रो, एग्रो मतलब कि एग्रीकल्चर, और एग्रीकल्चर ही मतलब क्या होता है, फसल, यानी कि फसलों का अध्ययन एग्रोनॉमी। अगला आता है वार्मीकल्चर, यानी कि गंदे पानी का अध्ययन। इसको क्या से रिलेट करेंगे, वर्मी, यानी कि warm, W A R M, warm मतलब गर्म। आपने देखा होगा जब हम पानी को गर्म करके पीते हैं, उसको गर्म क्यों करते हैं हम, ताकि उसके जो बैक्टीरिया होते हैं वे मर जाए, ठीक है। तो हमें हम यहाँ कैसे पानी को ले रहे हैं, गर्म पानी को ले रहे हैं, और जैसे ही गर्म पानी को हम वार्म करते हैं तो हमारे सारे के सारे बैक्टीरिया जो होते हैं सारे के सारे मर जाते हैं, और उससे ही क्या बनता है, वर्मी कल्चर, ठीक है, यानी कि गंदे पानी का अध्ययन। अगला आता है जूकेमी, यानी कि पशुओं का अध्ययन। आपको पता होगा ये क्या लिखा है, जू, जू मतलब जेड डबल ओ, ठीक है। जू मतलब होता है चिड़ियाघर, और चिड़ियाघर में आपको पता होगा बहुत से पशु रहते हैं, और पशुओं का अध्ययन ही क्या कहलाएगा, जूकेमी। अगला आता है फोटोलॉजी, यानी कि प्रकाश का अध्ययन। आपको पता होगा जब हम कैमरे में फ़ोटो खींचते हैं तो एक लाइट जलती है, और जैसे ही लाइट जलती है यानी कि प्रकाश निकलता है, और प्रकाश का अध्ययन क्या कहलाता है, फोटोलॉजी। अगला आता है फ्रेनोलॉजी, यानी कि खोपड़ी का अध्ययन। आप इसको फ्रेन को ऐसे रिलेट करिएगा जैसे ये ब्रेन लिखा हुआ है, B R A I N, ठीक है, फ्रेन ब्रेन, फ्रेन ब्रेन, और ब्रेन मतलब ही क्या होता है, ब्रेन मतलब ही खोपड़ी होता है, ठीक है। तो खोपड़ी का अध्ययन ही फ्रेनोलॉजी।
दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ शेयर करना ना भूलिएगा। और अभी तक यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले सब्सक्राइब कीजिए। तो दोस्तों, मिलते हैं फिर अगली वीडियो में।